वेलकम टो मदरलेंड डिजिटल क्लास बक्चो आज हम आपको आपकी क्लास मैट्स तो आपकी क्लास फोर्थ की मैट्स को पढ़ाते हैं स्टार्ट करते हैं तो देखिए लेटेस रिव्यू तो आपको ये जो एक्सरसाइज दी गई है ये आपको क्लास थर्ड तक आपने जो भी पड़ा है उसका रिवीजन वर्क है तो बच्चों यह आप आसानी से कर सकते हैं तो उसमें फिर भी आप समझ सकते हैं राइट दा प्लेस वैलू ऑफ एट इन दा फॉलॉइंग नमबर अब इसमें देखना है कि एट की प्लेस वैलू क्या होगी तो हम लिखेंगे एट की एट लिखेंगे इसमें और क्योंकि एट वन्स प्लेस पर है तो इसकी प्लेस वैलू भी क्या होगी 8 ones इसमें 8 कौन से स्थान पर है unit 10, 100 और 1000 तो हम यहां लखेंगे 1000s प्लेस पर है 8 तो इसकी place value क्या होगी 8,000 इसकी place value क्या होगी 8 की देखिए 10 यह 10 स्थान पर है तो 8 लखेंगे और 8 के बाद कितनी से क्या है 1 तो 8,0 होगया अब place value of 8 इसमें देखें आप 1, 10, 100 तो यह 100 स्थान पर है तो 8 की 8 लखेंगे और 8 के बाद कितनी संख्या है 1 और 2 तो 2,0 आगे इसमें तो इसको आप अपनी बुक में लख सकते हैं और copy में भी करना चाहें तो copy में भी आप इसको कर सकते हैं राइट नंबर राइट नूमरल फॉर दा फॉलोईंग यह वर्ड्स में लखे हुए हैं 5,074 तो आपको यहां लखना है 5,074 कैसे लखते हैं गिनती लिखनी हैं इसकी आपको नंबर्स में लिखना है यह वर्ड्स में दे रखा है आपको फिगर्स में या नंबर्स में आपको यहां पर लिखना है नेश्ट कोशन थ्री राइट नंबर नेम अव दा फॉलोईंग यह जो नंबर्स में दे रखा है इसको आपको वर्ड्स में लिखना है आसानी से लिख सकते हैं 5,275 अब इसमें arrange the following in ascending order ascending order का मतलब है संख्याओं को आरोही क्रम में यानि संख्याओं को सबसे पहला छोटी संख्या फिर उससे बड़ी पर उससे बड़ी यानि लाश्ट में सबसे बड़ी संख्या आएगी सबसे छोटी संख्या कौन सी है 3029 इसके बाद में इससे बड़ी संख्या है 3089 इसके बाद में 3098 और इसके बाद में 3099 और लाश्ट में सबसे बड़ी संख्या आएगी 3209 इसको आफ फिल अप कर लें अपनी बुक में अब नमर फाइब देखिए एन डिसेंडिंग ऑडर में आपको लिखना यानि उल्टे क्रम में बड़ी गिंती पेले आएगी उससे पर छोटी गिंती आएगी सबसे लाश्ट में सबसे चोटी गिंती आएगी सबसे बड़ी है इसमें 7,836 इसके बाद में 7,779 फिसके बाद में 7,563 और इसके बाद में 7,231 यानि सबसे चोटी किंती सबसे बाद में आएगी है विनाइच डे बच्चो आप इसको फिलफ करें यह आपका होम बर्क है